सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप अपने घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और अच्छे से अपने माता पिता के साथ रह रहे होंगे। बच्चों, आपके अर्धवार्षिक परीक्षाएँ आपकी समाप्त हो चुकी हैं। अब आपके दोबारा से आपको वार्षिक परीक्षाओं की तैयारियों में लगना है और आशा करती हूँ कि आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा बहुत अच्छी गई होगी। हमने आपको संशोधित पाठ्यक्रम मीन्स जो सिलेबस डिडक्ट हुआ था वो हम आपको पहले दे चुके हैं। हमने उसमें आपको बता दिया था कि दोनों टर्म में कौन कौन से चैप्टर्स आपके कम हुए हैं। और आज हम वसंत भाग दो, आपकी जो पाठ्य पुस्तक है, उसके पार्ट ग्यारह, रहीम के दोहे के विषय में पढ़ेंगे। रहीम के दोहे पाठ ग्यारह। रहीम के दोहे। कही रहीम संपत्ति सगे, बनत बहुत बहुरी, विपत्ति कसौटी जे कसे, तेही साचे मीत। जाल परे जल जात वही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछली नीर को, तऊ न छाड़ती छो। तरुवर फल नहीं खात है, सरबत पियत न पान, कही रहीम पर काजित, संपत्ति सजही सुजान। थोते बादर क्वार के, ज्यो रहीम घह रात, धनी पुरुष निर्धन भये, करे पाछली बात। धरती की सी रीत है, शीत घाम और में, ज्यो परे सो सही रहे, त्यों रहीम यो दे। रहीम दास जी ने इस पाठ के माध्यम से, इन पाँच दोहों के माध्यम से हमें जीवन की वास्तविकता का परिचय देते हुए बताया है कि प्रेम, त्याग और प्रत्येक परिस्थिति, यानी कि हमारे जीवन में कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, हमें सहज भाव से जीने की उन्होंने प्रेरणा दी है। रहीम दास जी ने कहा है कि धन रहने पर तो बहुत से लोग हमारे मित्र बन जाते हैं, लेकिन विपत्ति अर्थात मुसीबत के समय साथ देने वाला ही हमारा सच्चा मित्र होता है। जाल में मछली के फंसते ही जल उसका मोह छोड़ देता है और मछली जल के बिना जी भी नहीं पाती। जिस प्रकार वृक्ष दूसरों के लिए फल और तालाब दूसरों के लिए जल संचित रखते हैं, उसी प्रकार सज्जन लोग दूसरों के लिए धन एकत्र करते हैं। निर्धन लोग क्वार के बादल के समान ही होते हैं, जो पिछले सुखी दिनों की बात करते रहते हैं। और रहीम दास जी कहते हैं पांचवें पद्यांश के माध्यम से कि धरती सहज भाव से बहुत धीरज रखकर हर ऋतु को झेलती है, उसी प्रकार मनुष्य को भी हर परिस्थिति का सामना करना चाहिए।
आइए पहला पद्यांश पढ़ते हैं। कही रहीम संपत्ति सगे, बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटे जे कसे, ते ही साचे मीत। कही कहे, संपत्ति धन दौलत, सगे अपने, बनत बनते हैं, रीत तरीके, विपत्ति संकट, कसौटी जे कसे परखे हुए, ते ही वे ही, साचे सच्चे, मीत मित्र। इस पद्यांश के माध्यम से रहीम दास जी ने हमें सच्चे मित्र की परिभाषा दी है। अर्थात अगर हम कहें तो हमें सच्चा मित्र कैसा होता है उसकी परिभाषा हमें इस पद्यांश के माध्यम से बताई है। रहीम दास जी कहते हैं, कही रहीम संपत्ति सगे। कही रहीम, रहीम दास जी कहते हैं संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरी। संपत्ति सगे, जब हमारे पास संपत्ति धन दौलत होती है तो बनत बहुत बहुरीत, तब हमारे बहुत से लोग, बनत बहुत बहुरीत मीन्स बहुत से लोग हमारे विभिन्न तरीकों से, बहुत रीत मीन्स विभिन्न तरीकों से हमारे सगे, हमारे हितैषी, हमारे अपने बन जाते हैं। विपत्ति कसौटी जे कसे ते ही सांचे मीत। वो कहते हैं लेकिन संपत्ति होने पर जिस प्रकार बहुत तरीकों से लोग हमारे सगे बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन विपत्ति कसौटी जे कसे, विपत्ति कसौटी जे कसे संकट के समय ते ही सांचे मीत, लेकिन जो हमारे लिए विपत्ति मुसीबत के समय कसौटी जे कसे, जो जिन्हें हमारे सगे होने की परख होती है, अर्थात जो मुसीबत के समय हमारा साथ देते हैं, हमारे अपने होते हैं, ते ही सांचे मीत, वे ही सांचे मीत सच्चे मित्र होते हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य यही है कि जो हमारे दुख सुख में हमारा साथ देता है, हमारा साथ निभाता है, वही हमारा सच्चा मित्र होता है। जब हमारे पास संपत्ति होती है तो हमारे बहुत से लोग हमारे मित्र बन जाते हैं, तरीके ढूंढते हैं, हमारे रिश्तेदार बन जाते हैं, लेकिन वो व्यक्ति उस वक्त साथ नहीं देते जब हम मुसीबत में होते हैं। मुसीबत में बच्चों हमारा वही व्यक्ति साथ देता है जो हमारे दुख सुख को समझता है और जो हमारा सच्चा मित्र होता है। इस पद्यांश के माध्यम से आपको सच्चे मित्र की परिभाषा रहीम दास जी ने बताई है। दूसरा देखिए, जाल परे जल जात बही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछली नीर को तऊ न छाड़ती छो। परे माने पड़ने पर, जल पानी, जात जाता है, बही बहना, तजी छोड़कर, मीनन मछलियाँ, मोह लगाव, मछली मछली, नीर पानी, तऊ तब भी छाड़ती छोड़ती छो प्रेम। इसमें रहीम दास जी ने इस काव्यांश के माध्यम से, इस पद्यांश के माध्यम से हमें जल के प्रति मछली की तड़प की निरर्थकता, मीन्स कहने का तात्पर्य है कि मछली जल से मोह रखती है लेकिन जल उससे मोह नहीं रखता। मछली जल से मोह रखती है लेकिन मछली को जल से बहुत लगाव है, लेकिन जल को मछली से लगाव नहीं है। और जो मछली लगाव जल से रखती है वो अंत में सिर्फ निरर्थक ही जाता है, मीन्स उसका कोई भी उपाय नहीं है। मछली का कहने का तात्पर्य ये है कि मछली का लगाव, जो मछली लगाव रखती है जल से, वो लगाव उसका रखना बेकार है। कवि रहीम दास जी कहते हैं कि जाल परे जल जात बही, जाल में जाल पड़े जल जात बही, जब जल में जाल पड़ जाता है, जाल पड़े जाल पड़ जाता है, जल में जब जाल पड़ जाता है तब तजी मीनन को मोह, उस वक्त जो मछली जब जाल पानी में पड़ गया, जब शिकारी जल में नदी में अपना जाल फेंक देता है तो मछली उस जाल में फंस जाती है और जाल में मछली के फंसते ही पानी उसका मोह छोड़ देता है। जाल परे जल जात बही मीन्स जाल, जल में जाल के पड़ते ही तजी मीनन को मोह, मछली के जाल में फंसते ही जैसे ही शिकारी जाल पानी में डालता है और मछली उस जाल में फंस जाती है, उसी वक्त जल मछली का मोह छोड़ देता है। रहीमन मछली नीर को तो न छाड़ती छो, रहीम दास जी कहते हैं कि मछली जाल में फंस जाने के बाद भी उसका मोह नहीं छोड़ती। कहने का तात्पर्य ये है कि जैसे ही मछली जाल में फंस जाती है तो जल उसका मोह छोड़ देता है और जल आगे बह जाता है। मछली क्या था, मछली तो जाल में फंस गई और जल चलता रहा, नदी तो चलती रहती है, जल को उसका मोह था नहीं, उसके प्रति इतना लगाव था नहीं मछली के प्रति, वो आगे बह जाता है। लेकिन फिर भी पानी के प्रति जो अपने प्रेम को मछली त्याग नहीं पाती और यही प्रेम उसका प्राण ले लेता है। तो ना छाड़ती छो मीन्स मछली पानी से अपना लगाव नहीं छोड़ पाती, तो ना छाड़ती छो मीन्स अपना लगाव उसका इतना प्रेम करती है वो जल से, और वो प्रेम को अपनी मछली उसको त्याग समझ मतलब अंदर से वो उस चीज़ को सहन नहीं कर पाती, जल के प्रति अपने प्रेम को वो त्याग नहीं पाती और यही प्रेम उसके प्राण को ले ले लेता है। जाल में फंसते ही मछली मर जाती है, क्योंकि मछलियाँ पानी के अंदर जीवित रहती हैं और जल में फंसते ही वह मर जाती है।
तीसरा है, तरुवर फल नहीं खात है, सरबत पियत न पान, कही रहीम पर काजित, संपत्ति सजही सुजान। तरुवर वृक्ष, नहीं नहीं, खात खाते हैं, सरवर सरोवर, पियत पीते हैं, पान पानी, परकाज दूसरों के हित भलाई, संपत्ति धन दौलत, सुजान संचय ही एकत्र करते हैं, सुजान मीन्स सज्जन व्यक्ति। इस पद्यांश के माध्यम से विद्वानों तथा सज्जनों के धन संचय के उद्देश्य को बताया गया है कि किस प्रकार सज्जन व्यक्ति धन को इकट्ठा करके अपने पास रखते हैं। रहीम दास जी कहते हैं, तरुवर तरुवर माने वृक्ष वृक्ष के ऊपर फल फूल उगते हैं, वृक्ष अपने वृक्ष के फल नहीं खाता है। रहीम दास जी कहते हैं कि वृक्ष कभी भी अपने वृक्ष के फल नहीं खाता है। सर्वत पियत पान, और ना ही वृक्ष की भांति सर्वर मीन सरोवर भी अपने सरोवर का जल कभी नहीं पीता है, क्योंकि सरोवर में तो जल इकट्ठा होता है, संचित होता रहता है, लेकिन कभी भी अपने इकट्ठे हुए संचित जल को वो नहीं पीता है। कही रहीम परकाजित, रहीम दास जी कहते हैं परकाजित, परकाज माने दूसरों की, हित मीन्स भलाई, वह हमेशा दूसरों की भलाई में ही लगे रहते हैं। कौन? संपत्ति सजही सुजान, सुजान माने ज्ञानी और सज्जन व्यक्ति, विद्वान व्यक्ति हमेशा दूसरों की भलाई के लिए ही संपत्ति मीन्स धन दौलत इकट्ठा करके उनकी भलाई के लिए इकट्ठा करके रखते हैं। कहने का तात्पर्य ये है बच्चों कि जिस रहीम दास जी ने कहा है कि जिस प्रकार तरुवर वृक्ष के ऊपर बहुत सारे बहुत तरीके के फल उगते हैं, लेकिन कभी भी वे अपने वृक्ष के अपने फलों का रस स्वादन नहीं करता, वे अपने फलों को कभी नहीं चखता। और सरोवर पियतना पान, और सरोवर हमेशा पानी से भरा रहता है, वह कभी भी अपने द्वारा संचित इकट्ठे किए हुए पानी को वो स्वयं ग्रहण नहीं करता, स्वयं नहीं पीता। ऐसे ही लोगों, ऐसे ही विद्वान और ज्ञानी सज्जन लोगों का उन्होंने तुलना उनकी सरोवर और वृक्ष से की है कि जो लोग सज्जन व्यक्ति होते हैं, सुजान माने सज्जन व्यक्ति होते हैं, परकाजित, वह हमेशा दूसरों की भलाई में ही लगे रहते हैं। वह दूसरों की भलाई के लिए हमेशा संपत्ति मीन्स धन दौलत, संचय ही मीन्स इकट्ठा करते रहते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि सज्जन और विद्वान लोग धन का संग्रह अपने लिए नहीं, बल्कि वह लोग दूसरों की भलाई के लिए धन इकट्ठा करते रहते हैं।
फोर्थ देखिए, थोते बादर क्वार के जो रहीम घहरात, धनी पुरुष निर्धन बहे करे पाछली बात। थोते मीन्स खोखले, बेकार, जो किसी काम के नहीं होते। बादर, बादल, क्वार, आश्विन महीना, आश्विन का महीना, ज्यो जैसे, गहरात गरजते, निर्धन गरीब, भय होकर, पाछली पिछली। इस पद्यांश के माध्यम से रहीम दास जी ने हमें निर्धन होने के ऊपर भी जो धनी होते थे, मीन्स निर्धन होने पर भी, मतलब जो धनी जो लोग धनी थे अभी वो निर्धन हो गए हैं, मीन्स जो लोग पैसे वाले थे, अमीर थे और वो लोग अभी गरीब हैं, लेकिन उनके व्यवहार में जो खोखलापन है उस चीज़ को दर्शाया है कि कैसे वो अपने अमीरों के दिनों की बातें भी वो गरीब होने पर करते रहते हैं, जिनका अब उन बातों से कोई लेना देना नहीं है। रहीम दास जी कहते हैं कि थोते बादल क्वार के, क्वार के मीन्स आश्विन महीने के बादल थोते होते हैं, कैसे होते हैं? खोखले होते हैं। आश्विन महीने के बादल कैसे होते हैं? खोखले होते हैं। जो रहीम घहरात, जो सिर्फ घहरात मीन्स रहीम दास जी कहते हैं कि आश्विन माह के बादल खोखले होते हैं और गहरात जब वो आकाश में जब वो बादल छाते हैं तो सिर्फ उनकी गरज की आवाज़ होती है, वो बरसते नहीं हैं। रहीम दास जी का कहने का मतलब ये है, गहरात मीन्स गरजते हैं। रहीम आश्विन के महीने में जब आकाश में बादल छाते हैं, क्वार के मीन्स आश्विन के महीने में जब आकाश में आसमान में बादल छाते हैं तो आश्विन महीने के जो बादल होते हैं वो खोखले होते हैं, वो सिर्फ गरजते हैं, वो बरसते नहीं हैं। इसलिए आश्विन के महीने के बादलों को खोखले कहा गया है, क्योंकि वो सिर्फ गरजते हैं, सिर्फ आवाज़ करते हैं गड़गड़ की, वो बरसते मीन उनसे उन बादलों में से वर्षा नहीं होती। ठीक उसी प्रकार धनी पुरुष, जो व्यक्ति, जो पुरुष एक समय में धनी थे, अमीर थे, लेकिन धनी होने के बावजूद भी निर्धन भये, वो अब निर्धन हो चुके हैं। मीन्स जो लोग अमीर थे और अब उनकी अमीरी गरीबी में बदल चुकी है, तो वह अपने सुख के दिनों की बातें बेफिजूल में करते रहते हैं। मीन्स करे पाछली बात कि जो लोग धनी पुरुष थे अब वो निर्धन हो गए हैं और वे अपने उन दिनों की पिछली बातें करते रहते हैं। कवि के कहने का आशय ये है कि जैसे आश्विन माह के बादल सिर्फ गरजते हैं, बरसते नहीं हैं, क्योंकि वो अंदर से खोखले होते हैं, ऐसे ही अमीर लोग जो अब दुखों के कारण निर्धन हो गए हैं, खोखले हो गए हैं, वो बेफिजूल में अपना समय बर्बाद करने के लिए पिछले दिनों की बातें करते रहते हैं और जिनका कोई मतलब नहीं है। वो सिर्फ आज के समय में उनकी कोई उपयोगिता, उन बातों की कोई भी उपयोगिता नहीं है। सिर्फ वो अपना समय पिछली बातों को करके अपना समय ही नष्ट करते हैं। पांचवा है, धरती की सी रीत है, शीत घाम और में, जैसी परे सो सही रहे, त्यों रहीम ये दे। रीत माने तरीका, नियम, ढंग। शीत सर्दी, ठंड का मौसम, घाम धूप, घाम घमौरी निकल जाती है गर्मियों में, धूप होती है। में बादल, औ और, सही माने सहन करना, सहना, त्यों वैसे, और दे माने शरीर। इन इन इस पद्यांश के माध्यम से रहीम दास जी ने हमें धरती से इस बात की सीख लेने की प्रेरणा दी है कि जैसे पृथ्वी सभी मौसम में हमेशा एक समान रहती है, हर चीज़ को सहन करती है, वही प्रेरणा मनुष्य को भी धरती से लेनी चाहिए। धरती की सी रीत है, रहीम दास जी कहते हैं कि धरती का नियम है, रीत माने नियम है, तरीका है। शीत माने सर्दी हो, घाम माने धूप अर्थात गर्मी हो, औ माने और, में मीन्स बादल हो, मीन्स बरसात का मौसम हो। धरती का नियम है चाहे कोई भी मौसम हो, सर्दी का मौसम हो, घाम मीन्स धूप गर्मी का मौसम हो और बादल मीन्स बरसात का मौसम हो। जैसी परे सो सही रहे, उसके ऊपर जैसी पड़ती है वो उसको सहन करती है। धरती के ऊपर मीन्स कोई भी मौसम हो, चाहे सर्दी पड़ती है धरती उसको भी सहन करती है। हम तो सर्दी के मौसम में घरों में छुप जाते हैं, हीटर चला लेते हैं, गर्मी में एसी में बैठ जाते हैं, धूप में बाहर नहीं निकलते क्योंकि गर्मी लगती है, और बरसात में भी हम लोग छाता लेकर निकलते हैं या अपनी सुरक्षा के लिए हम घर से बाहर जल्दी से नहीं निकलते, सिर्फ काम के लिए निकलते हैं। लेकिन धरती तो क्या है, धरती को तो ये सब सहना है। जैसी परे मीन्स उसके ऊपर जैसा पड़ता है उसको बस वैसा सहन करना ही है। इसीलिए रहीम दास जी ने हमें हमारे शरीर को भी ये रहने की सीख दी है कि हमारे शरीर में भी वैसी ही क्षमता होनी चाहिए जैसी उस धरती को हर चीज़ सहने की होती है। और हमारे जीवन में कैसा भी परिवर्तन हो, जैसे धरती में प्राकृतिक परिवर्तन है कि धूप के बाद गर्मी, गर्मी के बाद बरसात, बरसात के बाद फिर सर्दी, ऐसे ही हमारे जीवन में जितने भी परिवर्तन हो, चाहे सुख हो चाहे दुख हो, हमें धरती से सीख लेनी चाहिए कि हमें हर परिस्थिति में हर परिवर्तन को स्वीकार करना चाहिए खुशी खुशी हमें उतनी हमारे शरीर में उतनी क्षमता होनी चाहिए कि हम सब चीज़ों को स्वीकार कर सकें, ग्रहण कर सकें, चाहे गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, सुख हो या दुख हो, हमें हर चीज़ को सहन करना सीखना चाहिए। और ये सीख हमें किससे लेनी है? धरती से। बच्चों, आज के प्रकरण में हमने ये रहीम के दोहों का पठन किया। आशा करती हूँ शब्दों का अर्थ भी मैंने आपको समझाया, एक एक शब्द का अर्थ भी बताया, आपको समझ में आया होगा। और इसके साथ मैं आपको पीडीएफ आपके व्हाट्सएप ग्रुप में दूँगी, जो प्रश्न उत्तर एमसीक्यू भी हैं, उसमें कुछ वन लाइन वाले भी हैं और शब्द वाक्य प्रयोग भी हैं, जो आपको अपनी कॉपी में टर्म टू में अपनी नोटबुक को डिवाइड करके आपको करना है। जो आपके अब पी टी थ्री भी होंगे तो आपके उसमें भी आएँगे और एनुअल तक का भी सिलेबस हमें करना है। तो अब आप अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए अच्छे से दोबारा से। आपके एग्ज़ाम्स एस ए वन ख़त्म हो चुके हैं। अब आपको अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है क्योंकि स्कूल खुल भी सकते हैं, नहीं भी अभी हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन आपको अपनी पढ़ाई का तो विशेष ध्यान।